आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं प्राकृतिक संसाधनों का प्रबंधन, नेचुरल रिसोर्सेज का कैसे मैनेजमेंट करते हैं, है ना। class 10 science का ये बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर है। आपको पता ही है कि सारे चैप्टर महत्वपूर्ण होते हैं क्योंकि सारे चैप्टर से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो जैसे आपने सारे चैप्टर को अच्छे तरीके से पढ़ा है वैसे आप इसे भी पढ़िए, ठीक है। 30 से 35 मिनट 40 मिनट के जो है अराउंड ये चैप्टर आपका फिनिश हो जाएगा। ये समझिए ये One shot Video ही है, है ना। important questions भी मैं साथ में करवाते हुए चलूंगा, सब कुछ बताते हुए चलूंगा आपको, ठीक है। प्राकृतिक संसाधनों का प्रबंधन, ठीक है। प्राकृतिक संसाधन जो हमको मिले हैं, जो नेचुरल रिसोर्सेज हमको मिले हैं, जैसे नेचुरल रिसोर्सेज, जैसे आप सोच के बताइए आपको क्या मिला है। पेड़ पौधे मिले हैं, जंगल मिला है, जंगली जीव मिले हैं, बताइए। और आपको नेचुरल रिसोर्सेज कोयला मिला है, लोहा, सोना, चांदी, है ना, प्राकृतिक गैसें मिली हैं, पेट्रोल मिला है, डीजल मिला है, है ना, अयस्क मिला है आपको, बोलिए ढेर सारी चीज़ें मिली हैं ना नेचुरल रिसोर्सेज में हमें। तो हम उसको कैसे मैनेज करें ताकि वो चीज़ें सही से चलें, है ना, बची रहें। ऐसा नहीं कि आज मिल गए सब खत्म कर डालो, आज ही खत्म कर डालो सब आज ही, है ना, आगे बची ही ना रहे। क्योंकि पेट्रोलियम है, कोयला है, प्राकृतिक गैसें हैं, क्या है, कुछ दिन तक है, तो इसका सही से उपयोग करना होगा, और अगर नहीं करोगे तो फिर खत्म हो जाएंगे तुरंत। बताइए, जैसे खाना आप बनाते हैं, अगर धीरे धीरे खाते हैं तो वही खाना आप शाम तक खा लेते हैं, और अगर इकट्ठा पूरे गांव खिला देते हैं तो, तो आधे घंटे में ख़त्म हो जाता है। तो इसी तरह ऐसा भी है। तो मतलब जो प्राकृतिक जो रिसोर्सेज हमको मिले हैं, है ना, प्राकृतिक संसाधन हमको मिले हैं, प्रकृति ने जो हमको दिया है, उसको हमें संभाल कर संजो करके रखना है, ठीक है। चलिए इस चैप्टर को हम देखते हैं। सबसे पहले यहाँ का पॉइंट है प्राकृतिक संसाधन क्या होते हैं। प्राकृतिक संसाधन, प्राकृतिक संसाधन तो देखिए प्राकृतिक रूप से पाई गई वस्तुएं क्या है, प्राकृतिक रूप से प्राप्त वस्तुएं जिनका उपयोग मानव द्वारा होता है प्राकृतिक संसाधन कहलाते हैं, ठीक है। क्या है कि प्राकृतिक रूप से पाई गई वस्तुएं जिनका उपयोग जिनका उपयोग मानव द्वारा होता है प्राकृतिक संसाधन कहलाता है।
है ना। तो हमको प्राकृतिक रूप से कौन-कौन सी चीजें मिली हैं? फॉर एग्जाम्पल प्राकृतिक रूप से हमें कौन-कौन सी चीजें मिली हैं बताइए। जैसे पेट्रोलियम, कोयला, खनिज, ये सभी जाहिर सी बात है प्राकृतिक चीजें हैं, है ना। क्या है? जल हो गई, मृदा हो गई, वनस्पति, है ना, जल, मृदा, वन, खनिज, है ना, जीव और आपका जो है आदि, है ना, ये सभी चीजें, पेट्रोलियम, है ना, ये सब चीजें आपकी प्राकृतिक चीजें हो गई। अब इनको भैया संजो करके रखना है, बचा करके रखना है, है ना। चलिए क्वेश्चन देखिए कहाँ से, जैसे पूछा, इसमें बोला जाता है कि नवीनीकृत संसाधन क्या होते हैं और अनवीनीकृत संसाधन क्या होते हैं। नवीनीकृत संसाधन, है ना, समझना बहुत सिंपल है, कोई कठिन नहीं है। दूसरा है अनवीनीकृत संसाधन, है ना, अनवीनीकृत संसाधन और नवीनीकृत। तो देखो सबसे पहले क्या है, नवीनीकृत समझ लो, अनवीनीकृत अपने आप समझ में आ जाएगा, है ना। तो देखो नवीनीकृत संसाधन हम उसको कहते हैं जिस जिसमें पुनः स्थापना की एक सहज क्षमता होती है, है ना। पुनः स्थापना यानी कि पुनः निर्माण की, पुनः निर्माण की जिसमें क्षमता होती है उसे हम बोलते हैं नवीनीकृत संसाधन, है ना। जो फिर से बन जाता है, जिसका निर्माण पुनः हो जाता है, उसको हम बोलेंगे नवीनीकृत संसाधन। जैसे एग्जाम्पल है आपके, है ना, नवीनीकृत संसाधन के जल, मृदा, वायु, वन्य, वन्य जीव आदि, है ना। क्या है? जल, मृदा, वायु, वन्य जीव आदि, है ना। जल है तो जल का पुनः निर्माण हो जाता है, है ना। फिर क्या है, मृदा है, मिट्टी है, तो मिट्टी का भी निर्माण होता रहता है, चट्टानें टूटती रहती हैं, रॉक, फिर उससे जो है, अ, अ, जो है रॉक टूटती है, मिट्टी का निर्माण होता है, है ना। इसके बाद वन्य जीव हैं, वायु है, ये सब इसका निर्माण होता रहता है, है ना, बहुत सहजता से इसका निर्माण होता रहता है। लेकिन अनवीनीकृत संसाधन क्या होते हैं? जिनका निर्माण, ऐसे प्राकृतिक संसाधन जिनका निर्माण पुनः नहीं होता है, या सहज पुनः जो है जिनका निर्माण पुनः जो है नहीं होता है, अपने मन से नहीं होता है, उनको हम बोलते हैं अनवीनीकृत संसाधन। जैसे कोयला, पेट्रोल, खनिज, है ना, कोयला, पेट्रोल, और आपका खनिज आदि। ये सभी क्या हुए? ये सभी अनवीनीकृत संसाधन हुए आपके। बताइए, है ना सिंपल नवीनीकृत और अनवीनीकृत? यार भैया ये बिल्कुल सिंपल है, है ना? क्या है? बिल्कुल सिंपल है। प्राकृतिक संसाधन का संरक्षण, है ना? क्या होता है कि प्राकृतिक संसाधनों का ऐसा सुयोजित उपयोग जिससे ये अनंत काल तक चलता रहे। उनका संरक्षण हम किस लिए करते हैं प्राकृतिक संसाधन का? ताकि जो प्राकृतिक संसाधन हैं वो अनंत काल तक चलते रहें। क्या हो? तो अनंत काल तक चलते रहें, इसीलिए हम उनका जो है संरक्षण करते हैं, है ना, कंजर्वेशन करते हैं, उसका बचाव करते हैं ताकि ये बचा रहे। जैसे हम लोग बोलते हैं ना कि जो है अगर आपको जो है एक किलोमीटर दो किलोमीटर जाना है तो आप पैदल ही चले जाइए, अपनी कार मत निकालिए, अपनी बाइक मत निकालिए, है ना। आपको चौराहा जाना है कुछ सामान लेने, पैदल ही चले जाइए। इससे क्या होगा, आप फ्यूल भी बचा रहे हैं, फ्यूल बचेगा। इसके बाद क्या होगा, बोलोगे मेरे बचाने से क्या होगा, तो यार ये गलत सोच है, है ना। जब सभी लोग, एक एक लोग एक एक छोटा छोटा स्टेप लेंगे तभी चीज़ें बदलेंगी, है ना। जैसे आपको बॉडी बनाना है, है ना, तो बॉडी बनाने के लिए क्या आप एक दिन में जाते हो जिम करते हो बन जाती है क्या बॉडी? नहीं बनती है, रेगुलर करना होता है, है ना, विथ डेडिकेशन और डिसिप्लिन के साथ, तब जा कर के कहीं बॉडी बनती है, ऐसे नहीं बॉडी बन जाती है, है ना। तो इसी तरह छोटे-छोटे बदलाव आप करेंगे, छोटे-छोटे एक्सपेरिमेंट, छोटे-छोटे बदलाव, छोटे-छोटे चेंजेस जब आप अपने ऊपर करेंगे ना, तभी आप आगे जाएंगे, ये याद रखना। इसलिए मैं हमेशा एक बात बोलता हूं कि हमें बदला नहीं बदलाव चाहिए, है ना। चलिए देखिए क्वेश्चन जैसे आपसे पूछा, पूछा गया कि निम्नलिखित हमें वस्तुएं दिखाई देती हैं, इनमें से कौन प्राकृतिक संसाधन नहीं है। हमको कुछ चीज़ें बताई गई, दिखाई बताई गई हैं, उसमें से पूछा गया है इसमें से कौन सी प्राकृतिक संसाधन नहीं है, है ना। मतलब कौन सी प्राकृतिक संसाधन नहीं। पहला, पहला है आपका बिखरा हुआ कचरा, दूसरा है जल, बताइए जल प्राकृतिक संसाधन है या नहीं। तीसरा है बिल्ली, बिल्ली भी वही प्राकृतिक संसाधन है। चौथा आम का वृक्ष, तो जल, आम का वृक्ष, बिल्ली, ये सभी प्राकृतिक संसाधन हैं। लेकिन बिखरा हुआ कचरा क्या है कि बिखरा हुआ कचरा प्राकृतिक संसाधन नहीं है। क्या है कि बिखरा हुआ कर-, कचरा प्राकृतिक संसाधन नहीं है। डन। चलिए फिर है क्वेश्चन है, विश्व में सबसे तेजी से घटता जा रहा प्राकृतिक संसाधन कौन सा है, है ना। एक ऐसा प्राकृतिक संसाधन आपको बताना है जो विश्व में तेजी से घट रहा है। क्या हो रहा है? तो वो तेजी से घट रहा है, तेजी से घट रहा है। पहला जल, दूसरा पवन, तीसरा सूर्य का प्रकाश, चौथा वन। तो सूर्य का प्रकाश और जो है जल और पवन, ये तीनों नहीं लग रहे हैं और ये हैं भी नहीं, ये तो तेजी से बढ़ रहे हैं भाई। पानी भी बढ़ रहा है, देखो समुद्र आगे आ रहा है ना, हवा भी अपनी वो हो रही, सूर्य का प्रकाश तो अल्ट्रावायलेट रेज भी नीचे आ रही हैं। लेकिन चौथा क्या है? वन, है ना, जंगल बहुत तेजी से घट रहा है। तो हमको किसको संरक्षण देने की जरूरत है? जंगल को, वन को, है ना, क्योंकि वन में बहुत ढेर सारी प्रजातियां रहती हैं, है ना। एक जंगल, जो जंगल होता है, जंगल को हम संरक्षित करेंगे तो हम एक चीज को नहीं संरक्षित कर रहे हैं, उसमें बहुत ढेर सारी प्रजातियां, बहुत ढेर सारी स्पीसीज उसमें वास करती हैं, उसमें रहती हैं। और जब देखिए, जैसे यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है, एक बड़ा जो है लंबा क्वेश्चन आता है, हमें वन एवं वन्य जीवन का संरक्षण क्यों करना चाहिए? वन का संरक्षण करेंगे तो वन के अंदर जो वन्य जीवन होगा उसका भी संरक्षण होगा, है ना। तो क्वेश्चन है कि हमें वन और वन्य जीवों का संरक्षण क्यों करना चाहिए, क्यों करेंगे हम, क्यों उपयोगी है हमारे लिए जंगल, क्यों हमारे लिए जंगली जीव उपयोगी हैं। चलिए इसको मिटाता हूँ, फिर इसको अच्छे से बताता हूँ। ये बहुत डिटेल में क्वेश्चन आपसे पूछेगा, है ना, तीन से चार नंबर का क्वेश्चन पूछेगा। तो देखिए, वन का संरक्षण हमें इसलिए करना चाहिए क्योंकि हमारे लिए वन यानी कि जंगल बहुत तरह से उपयोगी है, है ना, बहुत तरह के, बहुत तरीके से उपयोगी है। जैसे, जैसे हमें जंगल से इमारती लकड़ी प्राप्त होती है, है ना, जिससे हम लोग इमारत बनाते हैं, वो लकड़ी हमें जंगल से ही तो प्राप्त होती है कि और कहीं से खुद के ले आते हो, हैं, और कहीं से चुरा के उठा के ले आते हो, है ना। इमारती लकड़ी, है ना, एक सेकेंड, कागज के लिए हम लकड़ी काटते हैं, है ना, हमें गोंद प्राप्त होती है, औषधि प्राप्त होती है, है ना। क्या प्राप्त होती है जंगल से? गोंद प्राप्त होती है, औषधि प्राप्त होती है, लाख जानते हैं ना, लाख, लाख प्राप्त होती है जंगल से हमें। इसके बाद आपका कागज बनाने के लिए जैसे रॉ मटेरियल जंगल से लाया जाता है। तो बताइए जंगल कितना ज़्यादा महत्वपूर्ण है, कितना ज़्यादा उपयोगी है। हमें जंगल से भोजन भी प्राप्त हो होता है, है ना, वहाँ से फल वगैरह भी प्राप्त होते हैं, पेड़ लगे हुए, फल लगे हुए उसी में। ये तो हमारे फायदे हैं। देखो जंगल के फायदे हैं, जंगल के नुकसान भी हैं। वहाँ पर सांप भी रहता है, कभी तुम फल वल तोड़ने गए मार दिया खच्च से मर गए। कभी तुम ऐसे जंगल में टहल रहे हो ऐसे बिल्कुल मस्ती से, और शेर ऐसे तुम्हें देख रहा है कि यार बेटा आज का शिकार तगड़ा है, शेर आया ऐसे मारा खत्म, है ना। तो ये उसके डिसएडवांटेज हैं, लेकिन उसके एडवांटेज भी तो बहुत ज़्यादा हैं हमारे पास, है ना। इमारती लकड़ी हमको प्राप्त हो गई, है ना, ये सारी चीज़ें। वन देखो जब जंगल रहता है ना, वन, वन मृदा अपरदन तथा बाढ़ को रोकने में सहायता करता है, है ना। वन क्या करता है? वन मृदा अपरदन तथा बाढ़ को रोकने में, बाढ़ को रोकने में सहायता प्रदान करता है। ये देखिए है ना important भाई, बताओ कितना important है जंगल, है ना। वन क्या करता है? जल चक्र बनाए रखने तथा वर्षा कराने में, क्या होता है? जल चक्र बनाए रखने में और वर्षा कराने में जंगल का बहुत ही ज़्यादा योगदान होता है, है ना। किस किसमें? तो जल चक्र बनाए रखने में तथा वर्षा कराने में वन का यानी जंगल का बहुत योगदान होता है। आप समझ सकते हो भैया जंगल कितना important है हमारे लिए, कितना उपयोगी है। जो चीज़ें आपको जैसे जो औषधियाँ मिल रही हैं, जैसे लाल चंदन मिल रहा है हमको, ब्यूटी प्रोडक्ट में हम उसका उपयोग करते हैं, है ना। कहाँ से मिल रहा है? ऐसा तो है नहीं आपके घर के बगल में लगा है लाल चंदन, हैं? बोलो ना, बोलोगे तुम, समझ में आ रहा है, बुद्धि में घुस रहा है ना चीज़ें, ऐसे न करो, घुस जाने दो बस, है ना। <laughs> फिर क्या है, वन प्राकृतिक रूप से जंगली जानवरों, पक्षियों आदि को निवास स्थान प्रदान करता है। वन क्या करता है? वन प्राकृतिक रूप से प्राकृतिक रूप से जंगली जानवरों तथा पक्षियों का, पक्षियों को निवास प्रदान करता है। कौन कौन प्रदान करता है? तो वो करता है वन यानी कि जंगल, है ना। बताओ, जंगल में जंगली जीव रहते हैं कि नहीं? नहीं रहते? रहते हैं ना, जंगली जीव भी रहते हैं, यानी कि जो है जंगली जानवर भी रहते हैं, वहाँ पक्षी भी रहते हैं, वहाँ पर कुछ जंगली लोग भी रहते हैं, जो जंगल में रहने वाले लोग, है ना। बताइए, उनको बोलते हैं ना जंगली लोग, ट्राइब्स होती हैं, है ना। ट्राइब्स एक अलग हो गया, है ना। जंगल में रहने वालों क्या बोलते हैं? ऐसे तो हम लोगों ने बोल दिया जंगली लोग, है ना। जैसे गांव में रहने वाले को हमने बोल दिया गांव में रहने वाला लोग, देहाती, है ना। शहर में रहने वाले लोग को बोल दिया ये, है ना, शहराती, है ना। फिर घर में रहने वाले को बोल दिया घराती, बाहर रहने वाले को बोल दिया बाराती। <laughs> हाँ हाँ, ऐसे बोलते हैं भाई, ऐसे बोलते रहते हैं दिन भर, इधर उधर की बातें चलती रहती हैं अपनी, है ना। तो ऐसे करके तो सोचो जंगल हमारे लिए कितना important है और इस जंगल को संरक्षण देना चाहिए, इसको प्रदान करना चाहिए। अगर संरक्षण नहीं दोगे कुछ दिन में जंगल खत्म हो जाएगा, आपको लकड़ी नहीं मिलेगी, फिर आपको गोंद नहीं मिलेगा, औषधि नहीं मिलेगी, लाख, कागज, भोजन, फल वगैरह कुछ भी नहीं मिलेगा। इसके बाद जो मृदा अपरदन हो रहा है, बाढ़ को रोकने में जो जंगल का योगदान है ना, अब वही जंगल खत्म होगा तो बाढ़ आ जाएगी ढेर सारी, फिर मृदा अपरदन भी होगा, फिर क्या करोगे, बारिश नहीं होगी। फिर जल चक्र बनाए रखने तथा वर्षा कराने में जंगल का योगदान होता है। अब क्या होगा, अब अगर तुम ऐसे जंगल काटते गए काटते गए, पता लगे बारिश ही नहीं हो रही है, समय से बारिश हो ही नहीं रही है, है ना। तो ये सारी चीज़ें मैटर करती हैं। तो एक जैसे क्वेश्चन आपसे पूछा कि वन्य जीव संरक्षण आवश्यक है क्योंकि, क्यों संरक्षण, क्यों संरक्षण आवश्यक है? क्योंकि पर्यावरण संतुलन बनाए रखना आवश्यक है, है ना। अगर वन्य जंगल हमारा संरक्षित रहेगा तो पर्यावरण का संतुलन बना रहेगा, है ना। ये सभी चीज़ें पर्यावरण के घटक ही तो हैं। बताइए, पर्यावरण दो घटकों से मिलकर के बनते हैं। पर्यावरण दो घटकों से, पारिस्थितिकी दो घटकों से मिलकर के बनती है। पहला हुआ आपका जैविक घटक, उत्पादक उपभोक्ता, है ना, घटक। फिर दूसरा हुआ आपका अजैविक घटक। अजैविक घटक गोंद हो गया, इमारती लकड़ी, मृदा, जल, है ना, वर्षा, ये सभी अजैविक घटक हो गए। तो जो पारितंत्र होता है वो दो घटकों से मिलकर के बना होता है, जैविक और अजैविक, दोनों इंपॉर्टेंट है, है ना। तो जंगली, देखिए फिर है सेकंड कि जंगली मांसाहारी जानवर शाकाहारी जानवरों को खा जाते हैं। जो जंगल में रहने वाले मांसाहारी जानवर हैं वो शाकाहारी जानवर को खाते हैं, जिससे घास एवं छोटे पौधों का अस्तित्व कायम रहता है। देखो जो छोटे जानवर रहते हैं ना, शाकाहारी जानवर, वो घास को खाते हैं। अगर वो पूरी जिंदगी जीते रहे ना तो एक समय ऐसा आएगा वो पूरी घास को खत्म कर डालेंगे, है ना। तो इसलिए क्या होता है, जंगल में रहते मांसाहारी जानवर तो शाकाहारी जानवर को खा डालते हैं जो घास खाते हैं, ताकि घास भी सुरक्षित रहेगी, वो भी खाया वो भी जिंदा रहा, फिर उसको मांसाहारी ने खा लिया, सबका काम चल रहा है। काफी मतलब गजब की चीजें हैं पर्यावरण को समझने के लिए, बहुत अच्छी चीजें हैं, है ना। फिर देखो कायम रहता है तथा वन एवं वनस्पति में रहने में पर्याप्त वर्षा होती है। जब वन और वनस्पति है तो सिंपल सी बात है, पता ही है आपको, है ना। जंगलों को साफ रखने तथा बीजों को एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाने में सहायता करता है, है ना, जिससे नए पौधे जो है विकसित होते हैं। जब जंगल रहेगा उसमें घास रहेगी तो घास चरने से भूमि की उर्वरा शक्ति बनी रहती है। जब घास कोई चरता है तो भूमि की जो उर्वरकता, उर्वरक शक्ति है वो मेंटेन रहती है, बनी रहती है। फिर देखिए क्वेश्चन देखें, गंगा हम्म देखते हैं, गंगा सफाई योजना किस वर्ष प्रारंभ हुआ, है ना। गंगा एक्शन प्लान किस वर्ष प्रारंभ हुआ? तो याद रखना 1985 में गंगा सफाई योजना प्रारंभ हुई। क्या प्रारंभ हुई? गंगा सफाई योजना, ठीक है, क्वेश्चन था। फिर जैसे क्वेश्चन आपसे पूछ लिया कि बताइए विश्नोई लोग किस वृक्ष के लिए प्रसिद्ध थे? विश्नोई लोग, है ना, विश्नोई लोग, विश्नोई लोग पता है हिरण की पूजा भी करते हैं, है ना, काले हिरण की स्पेशली। जब सिद्धू मूसेवाला केस हुआ था तो आपने एक नाम सुना होगा, लॉरेंस बिश्नोई, है ना। लॉरेंस बिश्नोई ने न्यूज़ में ऐसा बताया गया कि लॉरेंस बिश्नोई ने जो सलमान खान को मारने की धमकी दी थी। क्यों? क्योंकि सलमान खान ने काले हिरण का शिकार किया था, है ना, जिसको कोर्ट ने सजा नहीं सुनाया था, इस वजह से लॉरेंस बिश्नोई ने बोला, है ना। तो जो बिश्नोई समाज थे, यहाँ देखिए, यहाँ पे हम दूसरा क्वेश्चन है, बस ऐसे मैंने आपकी जानकारी के लिए बताया कि बिश्नोई लोग किस वृक्ष के संरक्षण के लिए प्रसिद्ध हैं। तो बिश्नोई लोग एक खेजरी नामक वृक्ष है, कौन सा? खेजरी नामक वृक्ष है, उसके लिए ये बिश्नोई लोग प्रसिद्ध हैं, है ना। जैसे आपसे पूछ लिया कि हम्म, चिपको आंदोलन, चिपको आंदोलन कब और कहां पर प्रारंभ हुआ, है ना। बिश्नोई लोग किसके लिए? खेजरी के लिए। चिपको आंदोलन, चिपको आंदोलन क्या था? चिपको आंदोलन में जो लोग, लोग थे वो पेड़ को, पेड़ पर चिपक गए थे और राजा के लोग आए थे पेड़ को काटने, लोगों को भी काट डाले थे पेड़ के साथ, है ना। चिपको आंदोलन, तो चिपको आंदोलन 1970 में शुरू हुआ था। देखो ये भारत आज़ाद होने की बाद की घटना है। बताओ ये चिपको आंदोलन अभी देखना बहुत डिटेल से एक वीडियो मैंने बनाया है, है ना, चिपको आंदोलन बाय bioaman लिखना, अभी बता रहा हूँ पूरी चीज़ें। 1970, हम आज़ाद हुए थे 1947 में, लेकिन देखो 1970 में क्या हुआ था, है ना। तो 1970 में चिपको आंदोलन हुआ था। कहाँ पर हुआ था? गढ़वाल जनपद के रेनी नामक गांव में, है ना। कहाँ पर? गढ़वाल जनपद के रेनी नामक गांव में चिपको आंदोलन हुआ था, है ना। देखिए चिपको आंदोलन में क्या हुआ था? तो चिपको आंदोलन में स्थानीय निवासियों को वन से अलग करने की नीति का ही परिणाम था। इस आंदोलन का प्रारंभ हिमालय की ऊंची पर्वत श्रृंखला में गढ़वाल के रेनी नामक गांव में 1970 के बीच प्रारंभ हुआ था, क्योंकि गांव के समीप के वृक्ष काटने का अधिकार उसे दे दिया गया था। एक दिन जब सभी पुरुष गांव से बाहर गए थे तभी ठेकेदार के आदमी वहां पहुंच करके वृक्ष काटने लगे। वहां की महिलाएं ने पेड़ों को काटते, पेड़ों को काटने से रोका। जब ठेकेदार के लोग नहीं माने तो उन्होंने अपनी बाहें फैला करके पेड़ों को पकड़कर पेड़ों पर चिपक गईं और ठेकेदार के आदमियों को वृक्ष काटने से रोका, है ना। अंततः क्या हुआ? अंततः ठेकेदार को अपना काम बंद करना पड़ा। इसके लिए इसे चिपको आंदोलन कहा जाता है। यह आंदोलन सुंदरलाल बहुगुणा ने प्रारंभ किया था। अगर पूछे कि बताइए चिपको आंदोलन किसने प्रारंभ किया, तो वो प्रारंभ किया था सुंदरलाल बहुगुणा ने। किसने? तो सुंदरलाल बहुगुणा ने चिपको आंदोलन प्रारंभ किया था। ये important क्वेश्चन है, पूछा जाता है, ठीक है। मिटाओ मिटाओ भैया इसको, देखना देखना देख लो एक बार। चिपको आंदोलन, चिपको आंदोलन की बात आए ना तो 1970 रैनी नामक गांव, गढ़वाल के रैनी नामक गांव, हिमाचल, हिमालय की पर्वत श्रृंखला में किसने शुरू किया? तो वो शुरू किया आपके सुंदरलाल बहुगुणा जी ने।
है ना। देख रहे हो 1970 की बात है। क्या लगता है आपको, क्या लगता है आप सभी को हम लोग अभी आज़ाद हैं? हैं? आपको लगता होगा ना आज़ादी तो हमें 1947 में मिल गई है। आपको क्या लगता है कि हम अभी आज़ाद हैं कि नहीं, बताइए। आप लोग देख रहे हैं ना, आप लोग भी कुछ समझते हैं, आप लोग भी कुछ जानते हैं, तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए मेरे को, क्या अभी हम लोग आज़ाद हैं या फिर नहीं। जल्दी से सभी लोग बताइए। सबकी राय अलग-अलग होती है क्योंकि सब लोग अलग-अलग डायरेक्शन पे सोच रहे होते हैं, है ना। हमेशा कोई एक जैसा नहीं सोच सकता। चलिए फिर क्वेश्चन है, अमृता देवी बिश्नोई किस अमेरिका सॉरी अमृता देवी बिश्नोई को कौन सा पुरस्कार दिया गया था, मतलब किस लिए पुरस्कार दिया गया था? तो अमृता देवी बिश्नोई ना वन एवं जीव संरक्षण हेतु उनको पुरस्कार दिया गया था। बिश्नोई समाज, है ना, किस वृक्ष की पूजा करते हैं? खेजरी की। चलिए, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? भाई साहब बहुत अच्छा क्वेश्चन। विश्व पर्यावरण दिवस, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है बताइए। याद रखना हमेशा 5 जून को, है ना। इसी से चलते एक क्वेश्चन और बता दूं, world AIDS day, world AIDS day कब मनाया जाता है? 1 दिसंबर को। एड्स किसके द्वारा होता है? H I V. H I V क्या होता है? Human immuno deficiency virus. AIDS क्या होता है? AIDS acquired immuno deficiency syndrome. क्या होता है AIDS? Acquired immuno deficiency syndrome. समझ में आ रहा है ना? जा रहा है दिमाग के अंदर कुछ? क्या इसे मुंडे हिला रहे हो, बस वीडियो देख रहे हो तुम लोग। भाई साहब तुम लोग वीडियो तो बहुत देखते हो, बहुत व्यूज आते हैं, लेकिन लाइक यार लाइक देख लो तो रोना आता है, है ना। सब्सक्राइब, सब सब्सक्राइब कोई करता ही नहीं, सच बता रहा हूँ। अगर सब्सक्राइब करने में पैसा लगता ना तो गारंटी है आप कोई लोग सब्सक्राइब ना करते, क्योंकि फ्री में तो सब्सक्राइब कर नहीं रहे हो, पैसे लगते तो करते ही नहीं, भाग जाते, है ना। चलो अगला क्वेश्चन देखिए, ट्रिपल आर क्या है? हाँ हम्म, हम्म, ये क्वेश्चन है दमदार क्वेश्चन, important क्वेश्चन जिसे बोलते हैं ना, triple R, R R R. देखो, संसाधनों का कम उपयोग, पुनः उपयोग और पुनः चक्रण ट्रिपल आर कहलाता है। कम उपयोग, है ना, फिर पुनः उपयोग और पुनः चक्रण। पुनः चक्रण मतलब रिसाइकल, है ना। कम उपयोग मतलब रीयू। देखो ट्रिपल आर का मतलब होता है रिड्यूस, क्या होता है? रिड्यूस, रीयूज और रिसाइकल। रिड्यूस, रीयूज और रिसाइकल। रिड्यूस का मतलब होता है प्राकृतिक संसाधनों का कम से कम उपयोग करिए। रीयूज का मतलब होता है आप चीज़ों का पुनः उपयोग करिए। जैसे मैं अपनी पर्सनली बात बताऊं, जैसे मैं कभी मार्केट गया, वहाँ से मेरे को कोई पॉलीथीन मिली या ऐसा कुछ मिला जिसे हम उपयोग कर सकते हैं, जैसे प्ला-, प्लास्टिक का डब्बा मिला, पानी पीने की बॉटल मिली, मैंने मतलब लिया, तो मैं क्या करता हूँ उसका उपयोग करता हूँ। जैसे पॉलीथीन आई, सामान है, तो मैंने पॉलीथीन से सामान हटाया, उसको साफ़ किया, उसको रख दिया। फिर जब नेक्स्ट टाइम कुछ काम हो तो वही पॉलीथीन में सामान डाला, लेके चला गया, फिर वहाँ से पॉलीथीन खाली किया, लेके आ गया, है ना। ऐसे हम इसका क्या कर रहे हैं, रीयूज़ कर रहे हैं। कोई चीज़ है जैसे आप उसका कम उपयोग करिए। रिसाइकल है, जैसे आपने कोई भी चीज़ फेंक दिया और वो चीज़ आपके काम आ सकती थी, तो आप उसे बिल्कुल रिसाइकल करिए। क्वेश्चन पूछा जाता है संसाधनों के प्रबंधन के लिए आप क्या समझते हैं, है ना। रिसाइकल, जैसे रसोई में बहुत ढेर सारा सामान होता है, और भी कोई ऐसा सामान है जो प्लास्टिक का है, है ना, ऐसा कुछ है जो, जो है अजैव निम्नकरणीय पदार्थ है, है ना, जिसका अपघटन नहीं हो सकता है, आप उसे यूज़ कर लीजिए कहीं पे, है ना, सजा लीजिए। जैसे टायर आपके गाड़ी का निकलता है, लोग क्या करते हैं टायर को स्प्रे मार के पेंट कर लेते हैं, फिर उसके बीच में घड़ी वड़ी बना देते हैं, फिर दीवार में टांग देते हैं, बड़ा प्यारा लगता है, है ना। ऐसे होता तो पड़ा रह, पड़ा रहता यहाँ वहाँ, आपने उसका यूज़ कर लिया, क्या कर लिया, यूज़ कर लिया, जिसको बोलते हैं रीयूज़, है ना। तो ये है ट्रिपल आर। फिर है कोयला एवं पेट्रोलियम के भंडारों का निर्माण कैसे हुआ। तो लाखों वर्ष पहले पृथ्वी पर उथल पुथल हुआ, जिससे क्या हुआ, जीव और जो है पेड़ पौधे सब दब गए और वही जाकर के जीवाश्म यानी कि कोयला और पेट्रोल में बदल गए। बस। निम्नलिखित में से ग्रीन हाउस गैसें कौन है? याद रखना ग्रीन हाउस गैस कौन सी गैस, तो ग्रीन हाउस गैस है कार्बन डाइऑक्साइड, CO2। कौन है? CO2। फिर देखिए क्वेश्चन है जल संग्रहण एक प्रक्रिया है जो संबंधित है। जल संग्रहण, जल संग्रहण किससे संबंधित है? जल का संग्रहण करना, जैसे जो बारिश का पानी होता है ना, इधर उधर नाली में बह जाता है, यहाँ चला जाता है, वहाँ चला जाता है, उसको संग्रहित किया जाता है। तो जल संग्रहण प्रक्रिया किससे संबंधित है? वर्षा के जल से संबंधित है। किससे? वर्षा के जल से, ठीक है। फिर जैसे पूछा गया।
कि गंगा नदी में कॉलीफॉर्म जीवाणुओं के प्रचुर मात्रा में पाए जाने का मुख्य कारण है, है ना। गंगा नदी में कौन से जीवाणु पाए जाते हैं? कॉलीफॉर्म जीवाणु, है ना। कौन से? कॉलीफॉर्म जीवाणु। क्या कारण है जो ये गंगा नदी में ज्यादा पाए जाते हैं, है ना। important question. चार ऑप्शन है आपके पास, जल के अधजली लाशों का प्रवाहित करना, फिर इलेक्ट्रोप्ले-, इलेक्ट्रोप्लेटिंग उद्योगों से निकलने वाले बहिस्रावों का प्रवाहित करना, कपड़े धोना, भस्म को जल में प्रवाहित करना। तो जो कॉलीफॉर्म जीवाणु होते हैं, देखिए अगर कॉलीफॉर्म जीवाणु के बारे में आपको पता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मेरे को जरूर बताइएगा। मैं सच बता रहा हूँ, मेरे को कॉलीफॉर्म जीवाणु के बारे में नहीं पता, मतलब सही नहीं पता ना, एग्जैक्ट नॉलेज मेरे को नहीं है। अगर आपको पता है तो जरूर बता दीजिएगा, ठीक है। और नहीं तो बस सेकंडों का काम है, गूगल करेंगे कॉलीफॉर्म जीवाणु लिखेंगे, बस बता देगा, है ना, समझ जाएंगे बस मात्र पाँच सेकंड के अंदर, ठीक है। तो कॉली देखो, जो अधजली लाशें होती हैं ना, इसका सही आंसर है कि जल में अधजली लाशों का प्रवाह करना। जो अधजली आधी जली लाश होती है ना, जब उसको जल में फेंक देते हैं तो उसी के कारण से कॉलीफॉर्म जीवाणु क्या होता है, नदियों में, गंगा में ज़्यादा हो जाता है। गंगा में लोग क्या करते हैं, वो भी करते हैं ना जो है लोगों को। फिर है कुछ आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, उसमें से चुनना है कि प्राकृतिक संसाधन कौन नहीं है। पहला मृदा, भैया मृदा तो प्राकृतिक संसाधन है। दूसरा जल, जल भी प्राकृतिक संसाधन है। तीसरा है विद्युत, विद्युत प्राकृतिक संसाधन क्या पहले से बनी थी क्या विद्युत? विद्युत प्राकृतिक संसाधन नहीं है। चौथा है वायु, वायु प्राकृतिक संसाधन है, ठीक है। भारत के किस प्रदेश में, सुनना, भारत के किस प्रदेश में नगर सिंचाई परियोजना को कूल के नाम से पुकारा गया, है ना, कूल के नाम से नगर सिंचाई परियोजना को कूल के नाम से पुकारा गया। चार ऑप्शन है, हरियाणा, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश। तो कूल के नाम से हिमाचल प्रदेश में पुकारा गया, हिमाचल प्रदेश। कौन से देश में भैया? तो हिमाचल प्रदेश में इसको कूल के नाम से पुकारा गया। तो ये, और यहाँ से कौन से क्वेश्चन है? संरक्षण के बारे में आपको पूछ रहे हैं, संरक्षण के बारे में उपयोग बताइए, है ना। यहाँ से एक क्वेश्चन है, लेकिन ये क्वेश्चन मैं आपको जब लेक्चर पढ़ाया था तब पढ़ाया था, आप लोग playlist पर जाके लेक्चर देख लेना कि औद्योगिक क्रांति में प्रौद्योगिकी का क्या योगदान है, समझाइए, यहीं से आता है। लेकिन ये आया नहीं है एक भी बार, है ना, आता तो है लेकिन आया नहीं है। आने वाला क्वेश्चन है कि जल संग्रहण क्या है, है ना, और इसको किस प्रकार से उपयोग में लाकर मनुष्य, मनुष्यों को, जंतुओं को तथा वनस्पतियों को लाभ पहुंचाया जा सकता है, है ना। जल जो है संग्रहण की प्रक्रिया को समझाना है, कैसे वर्षा के जल को हमने संग्रहित किया, है ना, कैसे कहाँ डाला किया। तो और वीडियोस देखने के लिए आप playlist पर जा करके और भी वीडियोस अच्छे तरीके से देख सकते हो, अपनी पढ़ाई को ज़बरदस्त तरीके से कर सकते हो। तो आज की क्लास यहीं तक, अच्छे से पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, क्योंकि हमें बदला नहीं बदलाव चाहिए। Wish you all the best, thank you.